सब्सक्राइब कीजिए tech guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, अगर आपके पास सैमसंग का कोई सा भी मोबाइल है और आप अपने मोबाइल के सॉफ्टवेयर को अपडेट करना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Samsung Mobile के सॉफ्टवेयर को फुल अपडेट कैसे करते हैं ताकि आपके मोबाइल का जो सॉफ्टवेयर है वो एकदम से नया रहे और उसमें कोई भी वायरस ना रहे। तो चलिए सीखते हैं कि Samsung Mobile का सॉफ्टवेयर कैसे अपडेट करते हैं। तो सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। मोबाइल की सेटिंग को ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करके एकदम से नीचे आ जाइए। अगर आपका सैमसंग का मोबाइल है तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सॉफ्टवेयर अपडेट, आपको इस पर क्लिक कर देना है। या फिर यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा अबाउट फ़ोन का, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है और नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। तो आप कहीं से भी इसको ओपन कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट, अगर आपको ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो। तो यहाँ से मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ सॉफ्टवेयर अपडेट पर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको चेक करना है कि कोई सॉफ्टवेयर अपडेट आया है या नहीं। तो सबसे पहले आपका इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए। फिर यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा चेक फॉर अपडेट्स, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो अगर कोई अपडेट आया होगा तो यहाँ पर दिख जाएगा और यहाँ पर लिखा होगा डाउनलोड एंड इंस्टॉल, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो भी सॉफ्टवेयर अपडेट आया होगा वो यहाँ पर शो हो जाएगा और उसकी सारी डिटेल भी आपको बता देगा कि अपडेट में क्या-क्या है। और नीचे आप उसकी साइज़ भी देख सकते हैं कि जो अपडेट है वो कितने एमबी का है, उसी हिसाब से आप उसको अपडेट कीजिएगा। तो यहाँ पर जो मेरा सॉफ्टवेयर अपडेट है वो एक हज़ार एम बी से भी ऊपर का है। तो अब इसको अपडेट करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना है। तो यहाँ आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो सॉफ्टवेयर है वो यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी देखिए यहाँ पर टाइमिंग दिखा रहा है कि तीन मिनट का टाइम लगेगा। तब तक के लिए हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो हमारा सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड हो चुका है। अब इसको इंस्टॉल करने की बारी है। जब तक आप इसको इंस्टॉल नहीं करेंगे तब तक आपके मोबाइल का सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होगा, वो नया नहीं होगा। अगर आप चाहें तो इसको टाइम देकर बाद में भी इंस्टॉल कर सकते हैं और अगर आपके पास टाइम है तो यहाँ पर आपको इंस्टॉल now वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
जैसे आप इंस्टॉल नाउ पर क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, हो सकता है 10-15 मिनट भी लगे या आधे घंटे भी लग सकते हैं। तो आपको अच्छा खासा टाइम देना पड़ेगा, कम से कम 15-20 मिनट तो आपको देने ही पड़ेंगे। तो अब आप अपने मोबाइल को साइड में रख दीजिए और जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है तब तक इसको इंस्टॉल होने दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो हमारे मोबाइल का सॉफ्टवेयर है वो अपडेट हो चुका है और यहाँ पर हमारा मोबाइल ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर हम इसको ओपन करते हैं और अब देखिए यहाँ पर हमारा फ़ोन रीस्टार्ट हो रहा है, सॉफ्टवेयर क्योंकि इंस्टॉल हो चुका है। और अब यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन बार को स्क्रॉल करना है। जैसे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन दिखेगा, फिनिशिंग सिस्टम अपडेट। जैसे ये प्रोसेस पूरा होगा तो आपके मोबाइल का जो सॉफ्टवेयर है वो पूरी तरीके से अपडेट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये लगभग होने वाला है। तो अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फिनिशिंग सॉफ्टवेयर अपडेट पूरा हो चुका है। और अब यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलेगा software update, your phone has been updated, यानी कि अब आपका जो मोबाइल है वो पूरी तरीके से अपडेट हो गया है। तो इस प्रकार से आप अपने Samsung Mobile के सॉफ्टवेयर को फुल अपडेट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।